Good morning class third. Open your science book and open page number 54. बच्चे पेज नंबर 54 में हमने पढ़ा बर्ड्स एंड their nest के बारे में पढ़ा था। बर्ड किस किस प्रकार से होती हैं, वो अपना नेस्ट क्यों बनाती हैं, हमने इसमें पढ़ा था नेस्ट क्यों बनाती है, कितने समय तक उनका नेस्ट बनता है। और फिर इसमें हमने पढ़े थे डिफरेंट टाइप्स ऑफ बर्ड्स, यानी कि अलग अलग प्रकार के जो बर्ड्स हैं उनके नेस्ट अलग अलग प्रकार के होते हैं। हमने पढ़ा nest of sparrow and pigeon, the nest of the tailor bird, nest of a weaver bird, nest of a woodpecker and nest of bulbul, nest of vulture, nest of penguin and nest of partridge. Now turn your page, page number 58. बच्चा पेज नंबर जो आपका 58 है आज हम उस पर पढ़ेंगे नेस्ट ऑफ आउल, मतलब उल्लू का जो घोंसला होता है वो किस प्रकार से होता है, आज हम वो पढ़ेंगे। तो पेज नंबर 58 निकालिए आप। Owls build their nest in a hole, hole of a tree और अ वॉल। जो उल्लू होता है वो अपना घोंसला कहाँ बनाता है? पेड़ों के जो छेद होते हैं उनमें बनाता है या दीवारों में बनाता है। They also use old buildings for making their nest. या फिर जो पुरानी क्या होती हैं, बिल्डिंग्स होती हैं, वहाँ अपना घोंसला बनाता है। The nest is lined with the grass and feathers. और अपना जो अंडे होते हैं, जो अपना नेस्ट होता है उसका किससे बनता है? वो बनता है ग्रास से और पंख से, उससे अपना घोंसला बनाता है और वहीं अपने अंडे देता है। नेक्स्ट आता है आपका नेस्ट ऑफ कोल और कुकू। जो हमारी कोल होता है, कुकू होती है, बर्ड कोयल होती है, वो किस प्रकार से होता है? It's very interesting, इसको हम पढ़ते हैं। The koel is a lazy but a clever bird. जो आपकी कोयल होती है ना, वो बहुत ही लो लेजी होती है, यानी कि आलसी पक्षी है बहुत ज़्यादा, लेकिन साथ साथ में आलसी के साथ साथ क्या है, बहुत चालाक भी है, क्लेवर भी है। It does not build its own nest. वो अपना घोंसला कभी नहीं बनाती है, घोंसला अपना नहीं बनाती है। It lays its egg in a crow crow's nest. अपने अंडे कहाँ देती है? किसके घोंसले में? कौवे के घोंसले में। कहाँ देती है वो? कौवे के घोंसले में। The mother crow hatch them as her eggs. और जो कौवा होती है, जो माँ होती है कौवा, वो सोचती है कि अंडे किसके हैं, उसी के अंडे हैं, और अंडे दोनों के सेम होते हैं, तो क्या करती है वो उनको वैसे ही सेकती है जैसे अपने अंडे समझ के। She also feed the babies along with her own because they look quite alike. और दोनों के जो बच्चे निकलते हैं वो भी दोनों के बच्चे एक जैसे होते हैं, क्योंकि कोयल भी काली होती है और कौवा भी काला होता है। तो कौवा अपना बच्चा समझ के ही उसके बच्चों को क्या करता है, खाना भी खिलाता है। तो आपने देखा कोयल कितनी चालाक है, अपना घोंसला तो बनाती नहीं है और उसके जो अपने कौवे के घोंसले में क्या डाल देती है, अपने अंडे डाल देती है।
अब आता है आपका केयरिंग फॉर यंग बर्ड्स। अब जब अंडे से क्या निकल जाते हैं, छोटे बर्ड्स निकल जाते हैं, तो उनकी किस प्रकार से केयर करते हैं। When the nest is ready the mother bird lays the egg in it. जब घोंसला तैयार हो जाता है तो जो मादा जो चिड़िया होती है, जो चिड़िया अंडा देती है, वो क्या करती है, ये इस घोंसले में क्या देती है, अंडा देती है। Both the mother bird and the father bird work hard to look after them. और माँ, जो माँ होती है पक्षी और जो पिता होता है, यानी कि नर पक्षी और मादा पक्षी दोनों हैं, अपने क्या करते हैं, घोंसले की क्या करते हैं, देखभाल करते हैं। The eggs have to keep warm. अंडों को क्या रखते हैं, गर्म रखते हैं। Mother birds and the father's bird sit to eggs to keep them warm. अब क्या करते हैं, ये अंडों के ऊपर बैठते हैं। क्या होते हैं, अंडों के ऊपर बैठ के अंडों को गर्माहट पहुंचती है, ये अंडों को सेकते हैं। जितनी ज़्यादा गर्माहट पहुंचती है उतनी जल्दी उनके बेबी बाहर आते हैं। The bird, the father birds also protect the nest from enemies. जो इनका, जो आपका पक्षियों के जो पिताजी होते हैं, यानी कि जो नर पक्षी होता है, ये क्या करता है, दुश्मनों से अपने एग की सुरक्षा करता है। ठीक है। When the babies birds is fully grown, the egg shell break into the baby birds come out of the egg. और जब क्या हो जाते हैं, बर्ड जो एग होते हैं फुली ग्रोन हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं, तो अंडे फूट जाते हैं और उनसे क्या निकलता है, बेबी बर्ड, छोटे जो बर्ड होती है वो बाहर निकल जाती है। The birds that come out the egg are very weak. जब बच उसका बर्ड्स का बच्चा निकलता है तो बहुत ही क्या होता है, कमज़ोर होता है। They do not have feathers, उनके पंख भी नहीं होते हैं। The eyes are, their eyes are close, और उनकी आंखें भी क्या होती है, बंद होती है। बहुत ही कमज़ोर होते हैं, न पंख होते हैं, आंखें भी बंद होती हैं जब वो अंडों से निकलते हैं। Now turn your page. The mother and father birds look after them. अब जो माँ होती है और उनके पिताजी होते हैं छोटे बेबी बर्ड्स के, वो उनकी क्या करती है, देखभाल करती है। They feed them and keep them warm, they protect them from enemies. वो उनकी देखभाल करते हैं, उनके उनके लिए खाना पहुंचाते हैं, उनको गर्म रखते हैं और दुश्मनों से भी उनकी सुरक्षा करते हैं। It is very interesting to see a mother bird feeding its young ones. ये देखने में बहुत ही अच्छा लगता है हमें, बहुत ही जब हम देखेंगे किस प्रकार से एक जो चिड़िया होती है वो अपने छोटे बच्चों को खिलाती है। The mother's birds take food in her mouth. वो क्या करती है, अपने मुंह से अपने बेबीज़ के मुंह में खाना डालती है।
She breaks the food into small pieces and make it soft. वो क्या करती है? पहले उस खाने की छोटे छोटे टुकड़े बनाती है, उसको बहुत ही सॉफ्ट बनाती है। Then she pushes the food into the mouth of baby bird. और फिर क्या करती है? अपने मुँह से बेबी बर्ड के मुँह में धक्का दे के उस खाने को पहुंचाती है। When the baby bird grows up and has feathers, the parents bird teach them to fly and find food themselves. अब जब क्या हो जाते हैं, बेबी बर्ड्स क्या होते हैं, बड़े हो जाते हैं, उनमें थोड़े थोड़े पंख आते हैं, तो दोनों पेरेंट्स यानी कि उनके मम्मी और पापा दोनों बर्ड उनको क्या करती है, उड़ना सिखाती है और उनको खाना खाना ढूंढना सिखाती है, ठीक है। Thus the young ones are cared and protect by their parents bird till they learn to fly and gather their own food. अब क्या हो जाती हैं, जो छोटी चिड़ियाँ होती हैं, बेबी बर्ड होते हैं, वो सीख जाते हैं अपने मम्मी पापा की मदद से कि हमें कैसे उड़ना चाहिए और अपने लिए खाना खुद ही कैसे ढूंढना चाहिए। तो उसमें उनके पेरेंट्स उनकी हेल्प करते हैं। तो इसमें आपने क्या पढ़ा, इस चैप्टर में आपने पढ़ा किस प्रकार की बर्ड्स की नेस्ट होते हैं, फिर वो अपने अंडों को कैसे उनकी देखभाल करते हैं, अलग अलग बर्ड्स के अलग अलग अंडे होते हैं। जिस वीडियो में हमने बर्ड्स के बारे में बहुत सारी जानकारी ली। एक बार हम थिंग्स टू रिमेंबर कर लेते हैं, हमने क्या क्या पढ़ा। Most bird birds build nest to live in. ज़्यादातर चिड़िया क्या करती हैं, अपने लिए घोंसला बनाती है। बर्ड्स बिल्ड टू नेस्ट किस लिए बनाती हैं, टू ले एग्स, एग्स देने के लिए। To protect and feed their young ones, अपने बच्चों की सुरक्षा करने के लिए, उनके लिए भोजन के लिए। To give shelter to their young ones, अपने छोटे बच्चों के लिए घर बनाती है, उनकी शरण के लिए, उनके लिए रक्षा करने के लिए, उनके लिए घर बनाती हैं। Birds build their new nest when they have to lay egg again. और नया घोंसला तब बनाती है जब फिर से अंडे देने वाली होती हैं, तब अपना नया घर बनाती हैं। Birds make nest on tree, in broken wall, old building, skylights, ventilators etcetera. अपना घोंसला ज़्यादातर पेड़ों में बनाती है, टूटी दीवारों में, पुरानी बिल्डिंग में, रोशनदान में यह अपना घर बनाती हैं। अब अपना घर बनाने के लिए क्या क्या यूज़ करती हैं? Birds use grass, feathers, twig, papers, old clothes, rag, cotton wool, small leaves etcetera. अपना घोंसला बनाने के लिए ये सारी चीज़ें, पेपर, पंखे, पुरानी चीज़ें, पुराना कपड़ा, छोटी छोटी पत्तियाँ, घास, ये इनसे अपना घोंसला बनाती है। Bird look after their young ones, अपने छोटे बच्चों की देखभाल करती है। They lay egg inside the nest, और नेस्ट के अंदर, घोंसले के अंदर अंडे देती हैं।
Sit on their egg to keep them warm और अपने अंडों को क्या रखती है? गर्म रखती है। Feed them teach them to fly protect them until the baby birds have learn to fly and look after themselves क्या करती हैं? उनको खाना खिलाती है अपने बेबीज़ को, उनको उड़ना सिखाती है और उनकी क्या करती है? उनकी रक्षा करती है, सुरक्षा करती है और उनको उड़ना सिखाती है और अपने लिए भोजन खुद ढूंढना सिखाती है। तो यहाँ पे हमने पूरा चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया है। कल हम इसकी एक्सरसाइज यानी कि नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। ओके।